और सन 1609 में एक जर्मिन साइंटिस जिसका नाम था योहनियस केपलर उसने लिखा अपनी किताब में एस्टोनोमा नोवा के सिर्फ सयारे और चांद सूरज के गोल घूम नहीं रहे है लेकिन जमीन, चांद और सयारे प्लानेट्स सूरज के गोल घूमने के इलावा अपने महवर पे गर्दिश कर रहे हैं, they are rotating about their own axis और जब मैं स्कूल में था, मैं सन 1901 में दस्वी में था, जोग्रफी में मैंने पढ़ा था, कि जमीन, चांद और सयारे प्लानेट्स, वो चकल लगा रहे हैं, they are revolving and rotating और अपने महवर पे गर्दिश कर रहे हैं, लेकिन सूरज अपने महवर पे गर्दिश नहीं कर रहा है, लेकिन मैंने जब कुरान की एक आयत पड़ी, सुरह अंबिया, सुरा नम्बर 23 में अल्ला सुमाद आला फर्माते हैं, वो लजी खलक लेल वन नहारा, अल्ला सुभाना वत आला ने रात और दिन बनाया, वो शम्स वलकमर, सूरज और चांड, कुल नफी फलकियास बहून, वो घूम रहे हैं, और अपने महवर पे गर्दिश कर रहे हैं,